हेलो फ्रेंट स्वागता आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है दिकास्थ्रीवन टैग तो फ्रेंट्स अगर आप एक यूट्यूबर है यूट्यूब पे अपनी वीडियो बना के डालते हैं तो आज किस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी इस वीडियो को किई को ना दिखाए या आपकी कोई ऐसी वीडियो है जिसे और उन नहीं दिखाना जाते तो से कैसे अग्रफ ब्लेजर करने से पहले और आप में चैनल पर नियुक्त करें दो को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नहीं नहीं वीडियो की नॉटिक्टिकेशन मिलती रहें तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं इसमें आपको सबसे पहले अपने मुबाइल के अंदर वाइटी स्टूडिया एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लेना है मैंने इसमें डाउनलोड किया हुआ है वाइटी स्टूडिया एप्लिकेशन को ओपन करूंगा इसको जैसे ही हम ओपन करेंगे और इसमें अपने चैनल से हमें लोगिन कर लेना है जो कि हमारा यूट्यूब चैनल है तो मैंने इसमें एक डमी चैनल से अपने लोगिन किया वीडियोज पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी सारी वीडियोज आ जाएंगे, आप जिस भी वीडियो को प्राइवेट करना चाते हैं, आपको उसके उपर क्लिक करना है, जैसे मैं यहाँ पर फर्स्ट वाली वीडियो है, इसी के उपर क्लिक करता हूँ, इसके उपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ ऐसे option आ जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं visibility public दिखाई दे रखी है अभी तो इसे हमें private करना है तो वो कैसे करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहला पैंसिल का एक आइकन बना हुआ है उपर राइट कोर्नर में तो यहाँ पर आप देखेंगे इस पैंसिल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर बेसिक इंफो और एडवांस सेटिंग के option मिलते हैं बेसिक इंफो में आपको नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आप यह सेकंड नंबर पर पब्लिक लिखा हुआ है इस पब्लिक के सामने यह एरो है हमें इस एरो के उपर क्लिक करना है यहाँ से आप देख सकते हैं आप अपनी वीडियो को पब्लिक कर सकते हैं लिस्टेट कर सकते हैं और यहां पर यह है प्राइवेट मॉड जिससे यह किसी और को नहीं दिखाई देगी तो हमें प्राइवेट करनी है तो हम इसे प्राइवेट पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां से हम उपर से बैक आ जाएंगे और उसके बाद हमें यह प्राइवेट दिखाई दे रही है लेकिन हमें यह private तब तक नहीं होगी जब तक हम यह उपर इसे save नहीं करेंगे तो उपर right corner में यहाँ पर save का एक option आपको दिखाई दे रहा होगा आपको इसके उपर click कर देना है अब यहाँ पर दुबारा click कर देंगे यह इस तरीके से edit saves लिखा आ गया नीचे तो अब यह हमारी वीडियो private हो गई है और यह किसी को दिखाई नहीं देगी तो इस तरीके से आप अपनी YouTube की किसी भी वीडियो को private कर सकते हैं तो friends उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो अच्छी समझ में आ गई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो उसे like जरूर करें और जाद से जादा शेयर करें थैंक यू